इस कथा को जो पढ़ेगा उसे 84 लाख योनियों से मुक्ति मिल जाएगी। एक बार की बात है कि यशुदा मैया प्रभू श्री कृष्ण के उल्हानों से तंग आ गई। और छड़ी लेकर श्री कृष्ण की और दोड़ी। जब प्रभू ने अपनी मैया को क्रोध में देख तो वह अपना बचाव करने के लिए भागने लगे। भागते भागते श्री कृष्ण एक कुमार के पास पहुँचे। कुमार तो अपने मिट्टी के घड़े बनाने में व्यस्त था। लेकिन जैसे ही कुमार ने श्री कृष्ण को देखा तो वह बहुत प्रसन्न हुआ। कुमार जानता था कि श्री कृष्ण साक्षात परमेशवर हैं। तब प्रभु ने कुमार से कहा कि कुमार जी आज मेरी मैया मुझ पर बहुत क्रोधित है। मैया चड़ी लेकर मेरे पीछे आ रही है। भाया मुझे खहीं छुपा लो। तब कुमार ने श्री कृष्ण को एक बड़े से मटके के नीचे छुपा दिया। कुछ ही शणों में मैया यशुदा भी वहाँ आ गई। और कुमहार से पूछने लगी, क्यों रे कुमहार, तुने मेरे कनहिया को कहीं देखा है क्या। कुमहार ने कह दिया, नहीं मैया, मैंने कनहिया को नहीं देखा। श्री कृष्ण ये सब बाते बड़े से घड़े के नीचे छुपकर सुन रहे थे। मैया तो वहाँ से चली गई। अब प्रभू श्री कृष्ण कुमहार से कहते हैं, कुमहार जी, यदि मैया चली गई हो, तो मुझे इस घड़े से बाहर निकाल दो। कुमहार बोला, ऐसे नहीं प्रभू जी, पहले मुझे 84 लाख योनियों के बंधन से मुक्त करने का वचन दो। भगवान मुस्कुराए और कहा, ठीक है, मैं तुम्हे 84 लाख योनियों से मुक्त करने का वचन देता हूँ, अब तो मुझे बाहर निकाल दो। कुमहार कहने लगा, मुझे अकेले नहीं प्रभू जी, मेरे परिवार के सभी लोगों को भी 84 लाख योनियों के बंधन से मुक्त करने का वचन दोगे, तो मैं आपको इस घड़े से बाहर निकालूँगा। प्रभू जी कहते हैं, चलो ठीक है, उनको भी 84 लाख योनियों के बंधन से मुक्त होने का वचन मैं देता हूँ, अब तो मुझे घड़े से बाहर निकाल दो। अब कुमार कहता है, बस प्रभू जी एक विंती और है, उसे भी पूरा करने का वचन दे दो, तो मैं आपको घड़े से बाहर निकाल दूँगा। भगवान बोले, वो भी बता दो, क्या कहना चाहते हो। कुमार कहने लगा प्रभू जी, जिस घड़े के नीचे आप छुपे हैं, उसकी मिट्टी मेरे बैलों के उपर लाद के लाई गई है, मेरे इन बैलों को भी 84 के बंधन से मुक्त करने का वचन दो। भगवान ने कुमार के प्रेम पर प्रसंद होकर उन बैलों को भी 84 के बंधन से मुक्त होने का वचन दिया। प्रेभू बोले, अब तो तुमारी सब इच्छा पूरी हो गई, अब तो मुझे घड़े से बाहर निकाल दो। तब कुमार कहता है, अभी नहीं भगवन, बस एक अंतिमिच्छा और है, उसे भी पूरा कर दीजिये, और वो ये है, जो भी प्राणी हम दौनों के बीच के इस समवाद को सुनेगा, उसे भी आप 84 लाख योनियों के बंधन से मुक्त करोगे। बस यह वचन दे दो, तो मैं आपको इस घड़े से बाहर निकाल दूँगा। कुमार की प्रेम भरी बातों को सुनकर प्रभु श्री कृष्न बहुत खुश हुए, और कुमार की इस इच्छा को भी पूरा करने का वचन दिया। फिर कुमार ने बाल श्री कृष्न को घड़े से बाहर निकाल दिया, उनके चरणों में शाष्टांग प्रणाम किया, प्रभु जी के चरंधुए और चर्णामित पिया, अपनी पूरी जौपडी में चर्णामित का छड़काव किया, और प्रभु जी को गले लगा कर इतन अन्नी उंगली पर उठा सकते हैं, तो क्या वो एक घड़ा नहीं उठा सकते थे? लेकिन बिना प्रेम रीजे नहीं, नटवर नंद किशोर, कोई कितने भी यग्य करे, अनुष्ठान करे, कितना भी दान दे, चाहे कितनी भी भक्ती करे, लेकिन जब तक मन में प्राणी मात के लिए प्रेम नहीं होगा, प्रभू श्री कृष्ण नहीं मिल सकते, जै श्री कृष्ण, जै श्री राधे